Hello friends, good morning, ओम नमो नारायण। jaishashwatam properties में आप सभी का स्वागत एवं अभिनंदन है। आज हम आपको सामने ले आए हैं एक अशोकनगर में एक 3BHK का फ्लैट का वीडियो। और अब हम ये वीडियो हम आपको रिवर्स मोड में दिखाएंगे, क्योंकि वापसी में वीडियो बना था जो है, इसलिए मैंने इसको रिवर्स मोड कर के आगे आपको प्रस्तुत कर रहा हूँ। आप जो है साईं मंदिर के वाले चौराहे से आप स्टार्ट करके आप चल रहे हैं, सीधा हम बढ़ते चल रहे हैं। आप सर्किट हाउस से आगे बढ़ते हुए आप देख रहे हैं चौड़ी सड़कें, दाएं तरफ सर्किट हाउस, सर्किट हाउस से आगे बढ़ेंगे जो है यहीं आपको जो है सांस्कृतिक केंद्र वाला पड़ता है, उसको क्रॉस करते हुए, हाँ, ये सब बहुत वीआईपी चौराहा है। सीधा बाबा चौराहा जो कि सैनिक स्वीट हाउस उसके बगल में स्थित है। बाबा चौराहा से दाहिने तरफ ये, अ, म्योर रोड जाता है राजापुर तरफ, उधर ना जा करके सीधा उत्तर दिशा पे आप आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ते हुए आप देखेंगे जो है दाहिने तरफ, अ, पुष्प विहार अपार्टमेंट है, वीआईपी कॉलोनी है, उसको डांकते हुए जैसा कि जजों के गार्ड्स के रूम बने हुए हैं। ये देखिए पुष्प विहार अपार्टमेंट दाहिने तरफ से इसको क्रॉस करते हुए, इसके बाद पहली बार हरे वाली रोड छोड़ करके आप सीधा आगे बढ़ते चलेंगे। वीआईपी इलाका हर व्यक्ति की पहली पसंद होती है कि अशोकनगर में आवास, मकान एवं प्लाट्स खरीदे, उसी को चरितार्थ करते हुए आपके सामने हम लेकर आए हैं। ये दोबारा हम आपको व्यू दिखा दिया बाबा चौराहा का, ताकि आप याद रहे हैं। अब हम आप इसके आगे पर बढ़ रहे हैं। सीधा रोड से जा कर के पहली सड़क छोड़ करके दूसरी जो डिवाइडर वाली सड़क होती है, यानी बिजमा यादव के मकान के बगल से जो रास्ता गया हुआ है, इस रास्ते से सीधा आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ करके कुछ दूर जा कर के आपको दाहिने तरफ मुड़ना है। किसी से भी पूछ लेंगे कि दुर्गा पूजा पार्क जाना है तो हर कोई व्यक्ति आपको इंडिकेट कर देगा, बता देगा। यहाँ से फिर एक ट्रांसफार्मर कार्नर पड़ता है, वहीं से आप दाएं मुड़ेंगे। दाएं मुड़ के सीधा आप चल रहे हैं। अगल बगल जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लोग रहते हैं। ये बड़ा सा तिराहा, यहाँ से आप दाएं मुड़ करके कुछ दूरी पर चल करके यहाँ से आप बाएं मुड़ेंगे। हालांकि ये रास्ता कम चौड़ा है, 18 फीट का ही है, लेकिन आगे सीधा बढ़ेंगे। इसी यहीं से हम बाएं मुड़ेंगे। मात्र 20 या 30 मीटर दूरी पर चल करके उत्तर फेसिंग का एक संस्कृति विहार अपार्टमेंट बना हुआ है, जैसा कि सामने अब आपको उसका व्यू हम दिखा रहे हैं। नीचे कार पार्किंग है, कार पार्किंग के लिए सभी का स्थान आवंटित है। यहाँ से अंदर एक बार पुनः सामने का व्यू दिखा करके जो है अब हम इस अपार्टमेंट में प्रवेश कर रहे हैं, अंदर चलेंगे जैसा कि हमने इंडिकेट किया हुआ है। गेट खोल करके अब अंदर प्रवेश करेंगे। इसका व्यू सामने आप देख लीजिए, एक बार पुनः दिखा दे रहा हूँ। हाँ, तीन फ्लोर का है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, प्राइवेट अपार्टमेंट है, लेकिन सभी सुविधाएँ इसमें दी हुई हैं, आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। नीचे पार्किंग में हम प्रवेश कर चुके हैं, ये सभी पार्किंग है। जिस 3BHK flat के मैं आपको दिखाने चल रहा हूँ, उसकी पार्किंग जो लाल गाड़ी खड़ी है, यह स्थान उनके लिए आवंटित है। सीधा चलेंगे, नीचे ग्राउंड फ्लोर है, बाएँ सीढ़ी पर चल करके दस स्टेप और तीन स्टेप, लगभग तेरह स्टेप की सीढ़ी हम चढ़ेंगे। बहुत ज़्यादा दूर ऊंचा भी नहीं है, आरामदेह है। तीन स्टेप और बढ़ेंगे। जैसे हम प्रवेश करेंगे गलियारे में, पहला flat F F one in first floor का पहला फ्लैट ये है, 3BHK है। इसका एरिया साढ़े दस सौ स्क्वायर फीट है, एक हज़ार पचास स्क्वायर फीट। इसका फ्रंट गेट का लुक बहुत ही सुंदर खूबसूरत दिया हुआ उन्होंने। हम प्रवेश कर रहे हैं। देखिए, ये आपका सामने किचन प्लस डाइनिंग हॉल है। किचन के साथ साथ बड़ा सा डाइनिंग हॉल, वही किचन खाना बनाए और वहीं पर भोजन अपने सभी परिवार के साथ बैठ कर के इसका आनंद लीजिए। उसके बाद यहीं से बाएं तरफ सामने एक लेटरिन बाथरूम है, उसके बगल में एक पहला कमरा आपको दिख रहा है जैसा, एक रूम यहाँ पर है। इसी रूम के बगल में अटैच वो बाथरूम, लेटरिन बाथरूम भी है, उसको अभी बाद में हम वीडियो दिखाएंगे। अब हम यहाँ से जो गेस्ट डाइनिंग हॉल में सामने वॉशरूम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दूसरा कमरा अब आपको देख सामने दिखा रहे हैं वीडियो। ये देखिए, ये भी पर्याप्त स्पेस है कमरे, क्योंकि साढ़े दस सौ स्क्वायर फीट में है, उसी हिसाब से रेशियो में सभी कमरों की साइज़ रखी गई है। गेस्ट रूम और डाइनिंग ये बड़े बड़े हॉल हैं। दोनों बेडरूम अपने हिसाब से जो है छोटे रखे गए हैं ताकि हर व्यक्ति अपने बेडरूम में जो आवश्यकताएं हैं वो पूर्ति हो सके। गेस्ट रूम बड़ा होता है, ये सामने जैसा देख रहे हैं ये गेस्ट रूम है। गेस्ट रूम से जुड़ा हुआ एक दूसरा एग्जिट और एंट्रेंस का गेट भी है, ताकि जो भी गेस्ट आपके घर में आवे बाहर दूसरे दरवाजे से बाहर निकल जाए और यहीं से किचन में खाना वाना की आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु उन्हें आमंत्रित किया जा सके। ये देखिए गेट, मेन गेट है, उसके बाद एक जाली लगी हुई है। हम बाहर निकल के दिखा रहे हैं, फिर हम गलियारे में आ गए। सामने एक मेन गेट है, ये दूसरा गेट है। यहाँ बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं। इलाहाबाद हाई कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्तागण यहाँ पर अपना आवास चुने हैं, जो कि अपने आप को साबित करता है कि लोकेलिटी और बहुत ही खूबसूरत और बढ़िया होगी। हम वापस पुनः उसी गेस्ट रूम में आ रहे हैं। देखिए कितना बड़ा हॉल है आपका। हाँ, फॉल सीलिंग भी बहुत अच्छे ढंग से बनाई गई, दरवाजे भी फ्लश डोर के हैं, लेकिन बेहतरीन सनमाइका वगैरह लगा करके सामने आपका किचन है। किचन एकदम वार्डरोब वगैरह बेहतरीन ढंग से बनाया गया है। हाँ, इसमें आप अपनी सभी आवश्यकताएं की पूर्ण कर सकते हैं। ये दो हम आपको दूसरा लेटरिन बाथरूम आप दोबारा हम कहे थे आपको दिखाएंगे। इसके बाद हम पुनः मेन गेट पर आते हैं। जिस भी व्यक्ति को आवश्यकता हो तत्काल सेल पे है, जल्दी यहाँ पर हाल ही नहीं मिलता। इसे नीचे दिए गए सब नंबरों पर संपर्क करें। जो लोग हमारे वीडियो चैनल पर नए हैं उनसे निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। किसी दूसरे वीडियो में फिर मिलेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।